कोरोना कालना ओगणीस महिना दर्म्यान वड़ाप्रधान नरेंदर मोधिये आज जे दसमी वार प्रजा जोग संबोधन कर्यू छे वड़ाप्रधान नरेंदर मोधिये राष्ट्रा नहीं संबोधन कर्यू हतूँ वड़ाप्रधान नरेंदर मोधिये कहूँ हतूँ के 1100 अक्टोबरे भारते एक अबज एटले के 100 करोड वैक्सिन ना डोज नू मुश्केल परन्तु असाधारन लक्षय हांसिल कर्यू छे आ सिद्धी पाचल 130 करोड देशवासियोंनी कर्तव्य शक्ती लागेली छे तेथी आ सफरता भारतनी सफरता छे दरेक देशवासीनी सफरता छे हूँ अमाटे तमाम देशवासियोंनी अभिनंदना पुछू वड़ाप्रधान नरिंद्र मोधिये संबोधननी शर्वाद करता कहिव हतु के जो मैं सब्य आहतम जो आपने तने भारतना संदर्भ माजोईये तो आपना देशे एक तरफ फरज बजावी छे तेनू पालन करवामा आवियो तो मोटी सफरता मली गई कालेज भारते 100 करोड वैक्सिन ना डोज नू मुश्केल परंदू असाधार्यन लक्ष हाशल करू आदरेक देश्वासीनी सफरता छे आ मात्र एक आकडो नथी एक देशनी ताकात नो प्रतिबिंब छे आएक नवा भारतनू चीतर छे जे अगर्यू लक्षे पन हांस दिल करवा मांगिशे नमस्कार मेरे प्यारे देश्वासियों आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक बाद एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूं कुरुतम में दक्षिने हस्ते जयो में सव्याहित हूं इस बात को भारत के संदर्व में देखें तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरब करतेवा का पालन किया तो दूसरी तरब उसे बड़ी सफलता भी मिली कल 21 अक्तुबर को भारत ने वन बिलियन सो करोड वैक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष प्राप्त किया है इस उपलब्दी के पीछे एक सो तीस करोड देश वासियों की कर्तव्य शक्ति लगी है इसलिए यह सफलता भारत की सफलता है हर देश वासी की सफलता है मैं इसके लिए सभी देश वासियों को रदय से बधाई देता हूं साथियों सो करोड वैक्सिन डोज यह केवल एक आंकड़ा नहीं है यह देश के सामर्थ का पतिबिम्ब है इतिहास के नए अध्याय की रचना है